ये MINOR BLOCKAGES क्या होते हैं, क्या इनको हम डिटेक्ट कर सकते हैं, कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं, इनके कोई पहले से कोई साइंस या symptoms ऐसे होते हैं जिनके बेसिस पे जब ये आए या जब ये प्रॉब्लम्स करे उससे पहले हम इनके बारे में पता कर सकते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है क्योंकि काफ़ी लोगों को नलियों में जब भी वो एंजियोग्राफी करते हैं बीस तीस चालीस परसेंट ब्लॉकेज निकलता है। लोग हमसे पूछते हैं कि आ, ये MINOR BLOCKAGES कभी कभी heart attack भी क्योंकि ट्रिगर कर देते हैं, कभी कभार इनमें प्लाक रप्चर हो जाता है और बहुत क्रिटिकल ब्लॉकेज हुए बिना भी लोगों को heart attack आ जाता है। तो लोग हमसे पूछते हैं कि इसको कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं, क्या इसका कोई सिम्टम या कोई ईजी टेस्ट है एंजियोग्राफी के अलावा जिसके माध्यम से हम पता कर सकते हैं कि ये पेशेंट को है, कितने हैं, कितनी नलियों में है और इसके लिए ट्रीटमेंट चालू करना चाहिए कि नहीं। देखिए, एक चीज़ है कि MINOR BLOCKAGES किसी की भी नली में हो सकते हैं, हर आदमी को हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। कई लोग का ऐसा पूछते हैं कि क्या बीस तीस परसेंट हर आदमी को हो जाता है बियॉन्ड अ सर्टेन एज, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। आ, बहुत सारे लोग हैं जिनके सत्तर अस्सी साल में भी एंजियोग्राफी पूरी तरह क्लीन होती है, दस परसेंट भी ब्लॉक नहीं होता, और बहुत सारे लोग को दस बीस पच्चीस साल की आयु में भी बीस तीस चालीस परसेंट ब्लॉकेज निकल जाता है। ये केस टू केस डिफर करता है, बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, इसे प्रेडिक्ट कर पाना मुश्किल है कि किस आदमी को कितना ब्लॉकेज निकलेगा और आ, हर आदमी को ब्लॉकेज निकले ऐसा ज़रूरी नहीं है। इन ब्लॉकेजेस के symptoms की अगर हम बात करें तो देखिए, ब्लॉकेजेस का कोई ज़्यादा सिम्टम नहीं होता है क्योंकि ये ब्लॉकेज ब्लड के फ्लो को अवरुद्ध नहीं कर रहे। ब्लॉकेज में जब सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा ब्लॉक होगा तो वो ब्लड फ्लो को कॉम्प्रोमाइज़ करेगा, ब्लड बहना रुकेगा। जब व्यक्ति कोई मेहनत का काम करेगा या कोई एक्स्ट्रा एक्सेसिव काम करेगा तो चलने फिरने में उसकी ब्लड की रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी। हार्ट जब ब्लड कॉम्प्रोमाइज़ हार्ट में मिलेगा, हार्ट में एक्स्ट्रा ब्लड नहीं मिल पाएगा, मेहनत का काम हार्ट करना चाहेगा लेकिन कर नहीं पाएगा, तो वैसे सिचुएशन में व्यक्ति की सांस फूलेगी, छाती में दर्द होगा, चलने में घबराहट होगी, पसीना होगा, धड़कन बढ़ेगी, इस तरह के symptoms होंगे। क्रिटिकल ब्लॉकेज में, क्रिटिकल ब्लॉकेज का बाय डेफिनेशन मतलब है कि मेन नलियों में सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा ब्लॉकेज हो तो उसे क्रिटिकल ब्लॉकेज बोलते हैं, या लेफ्ट मेन नली जो सबसे मेन नली है उसमें फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा अगर ब्लॉकेज हो तो क्रिटिकल मानते हैं। पर जहाँ ये ब्लॉकेज तीस चालीस पचास परसेंट या साठ परसेंट तक के होते हैं वहाँ ये क्रिटिकल नहीं होते, <coughs> वहाँ ये ब्लड फ्लो को इतना अवरुद्ध नहीं करते, नलियों में कोई रुकावट पैदा नहीं करते। तो ऐसे केस में इसलिए बहुत ज़्यादा कोई symptoms नहीं होते। कोई चलने में सांस फूलेगी, दर्द होगा, घबराहट पसीना होगा कि पेशेंट को माइनर पेन होगा। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि अगर मेजर ब्लॉकेज है तो ज़्यादा पेन होगा, MINOR BLOCKAGE है तो कम पेन होगा। ज़्यादातर इस तरह के पेशेंट्स को कोई symptoms नहीं होंगे, पता भी नहीं चलेगा कि उनको तकलीफ है। इसलिए प्रैक्टिकली आप ये मानकर चल सकते हैं कि अगर किसी को नली में MINOR BLOCKAGE है तो बिना टेस्ट के उसको पता कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है।
इसमें कोई पेशेंट को ऊपर से पता चलेगा या पेशेंट को ऊपर से कोई लक्षण दिखेंगे, पेशेंट को ऊपर से कोई स्पेसिफिक चीज़ होगी कि एक घंटी बजेगी और उसको पता चल जाएगा कि हाँ मेरे को थर्टी परसेंट हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। और प्लस अगर किसी को थर्टी फोर्टी परसेंट है भी तो वो बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है ये भी आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि जब तक वो सेवेंटी एट्टी परसेंट क्रॉस नहीं करेगा तब तक पेशेंट को कुछ खास symptoms नहीं होंगे, कुछ खास लक्षण नहीं होंगे, पेशेंट को पता नहीं चलेगा। साइंस की भी अगर हम बात करें तो इसके कोई साइंस भी नहीं होंगे, ना ही पेशेंट को कोई चमड़ी पर ऐसे साइन दिखाई देंगे कि हाथ पाँव की उंगलियों में कोई साइंस दिखाएंगे। एक फ्रैंक साइन करके आता है जिसमें कि ईयर लोब पे थोड़ा क्रीज है, इसको क्लिनिकल बुक्स में लिखा रहता है कि इसको माना जाता है कि अगर वो क्रीज ईयर लोब पे दिख रही है, एक लाइन दिख रही है तो वो ब्लॉकेज का साइन है। पर ये सारे नॉन स्पेसिफिक चीज़ें आप बॉडी को ऊपर से देख के या बॉडी के symptoms के बेसिस पे MINOR BLOCKAGES का पता नहीं कर सकते। क्रिटिकल ब्लॉकेजेस में symptoms होंगे, सांस फूलेगी, घबराहट होगा तो पता कर सकते हैं। माइनर का कोई symptoms या साइंस नहीं होता है, इसलिए प्रैक्टिकली इनको ढूंढ पाना बगैर टेस्ट किए मुश्किल है। नेक्स्ट है कि टेस्ट में भी कैसे पता चलेगा। ईसीजी में देखिए कुछ खास साइंस नहीं होगा अनलेस पेशेंट को पहले कोई heart attack आया है, पहले कोई हार्ट का स्ट्रक्चरल डैमेज हुआ है, पहले कोई कंडक्शन ब्लॉकेज हुआ है, पहले कोई पेशेंट को आ, पहले heart attack वगैरह आया है, इस तरह के अगर जब तक प्रॉब्लम नहीं होगा तब तक ईसीजी पे कुछ पता नहीं चलेगा। इको में भी यही है, इको में भी जब तक पेशेंट को कोई स्ट्रक्चरल डैमेज नहीं हुआ है या कोई और ब्लॉकेज से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हार्ट के वाल्व्स वगैरह में नहीं हुई है, कंडक्शन सिस्टम में नहीं हुई है, तब तक इको में भी कुछ पता नहीं चलेगा। ट्रेडमिल टेस्ट की अगर हम बात करें तो ट्रेडमिल टेस्ट में भी यही प्रॉब्लम है कि ट्रेडमिल टेस्ट भी क्रिटिकल ब्लॉकेजेस यानी सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा ब्लॉकेजेस को ही डिटेक्ट करेगा, क्योंकि ट्रेडमिल टेस्ट भी बेसिकली स्ट्रेस टेस्ट है। चलने फिरने पे व्यक्ति का ऑक्सीजन सप्लाई और ग्लूकोज सप्लाई नलियों का कॉम्प्रोमाइज हो रहा है कि नहीं, हम ये उसमें टेस्ट कर रहे हैं। तो ऑब्वियसली वो सेवेंटी एट्टी परसेंट से ज़्यादा ब्लॉकेजेस को ही डिटेक्ट करेगा और उसमें भी उसका प्रेडिक्टिव वैल्यू सिर्फ सेवेंटी एट्टी परसेंट ही है, यानी बीस तीस परसेंट केस में इवन क्रिटिकल ब्लॉकेजेस भी टीएमटी मिस कर सकता है। स्ट्रेस इको भी लगभग twenty to twenty five percent case में मिस कर सकता है। यानी MINOR BLOCKAGES के लिए ये टेस्ट भी एप्लीकेबल नहीं है, तो ना साइन में कुछ पता चलेगा, ना सिम्टम में कुछ पता चलेगा, ना ईसीजी में पता चलेगा, ना इको में पता चलेगा, ना टीएमटी में पता चलेगा। पता किस में चलेगा? सीटी एंजियो या रेगुलर एंजियो। सीटी एंजियो में आप ट्वेंटी थर्टी फोर्टी परसेंट के MINOR BLOCKAGE को पिकअप कर सकते हैं, प्रेडिक्टिव वैल्यू काफ़ी अच्छी है, हालांकि दो पाँच परसेंट का वेरिएशन इसमें आ सकते हैं। रेगुलर एंजियो सबसे अच्छा टेस्ट है जिसमें आप हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ बता सकते हैं कि कितना ब्लॉकेज है, MINOR BLOCKAGE पिकअप हो सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि ये दोनों ही टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्वेजिव है, ये दोनों ही टेस्ट बहुत ज़्यादा कम्बरसम है, दोनों में ही रिस्क होता है, दोनों में ही कॉन्ट्रास्ट जाता है जो कि हार्ट और किडनी दोनों को डैमेज कर सकता है। तो इसलिए ये दोनों ही टेस्ट MINOR BLOCKAGES को डिटेक्ट करने के लिए नहीं किए जाते हैं। ये दोनों ही टेस्ट में अगर पेशेंट को क्रिटिकल ब्लॉकेज हो, symptoms हो, साइंस हो, टीएमटी में चेंजेस हो, ईसीजी में चेंजेस हो, heart attack आ चुका हो, तो ही किए जाते हैं, क्योंकि दोनों ही टेस्ट में अपने आप में रिस्क होता है। तो इसलिए प्रैक्टिकली स्पीकिंग अगर हम बात करें तो MINOR BLOCKAGES को साइन, symptoms और टेस्ट के बेसिस पे पता करना काफ़ी मुश्किल है।
और रूटीन बेसिस पे अगर एंजियोग्राफी को माने भी कि वो एप्लीकेबल है तो भी उसको कर पाना इतना मुश्किल है और कर पाने में इतना ज़्यादा रिस्क है कि उसको करने का कोई मतलब नहीं निकलता है, फ़ायदा के बदले उल्टा नुकसान ज़्यादा होगा। तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग अगर किसी को MINOR BLOCKAGE है तो अगर अंदाज से पता चलता है या पहले कभी किसी को टेस्ट में निकला है एंजियो वगैरह में MINOR BLOCKAGE, तो दवा चालू कर दी जाती है। अगर किसी को रिस्क फैक्टर्स है, मल्टीपल प्रॉब्लम्स है, ब्लॉकेज होने का अंदेशा है, तो वैसे केस में खून पतला करने की सिंगल एंटीप्लेटलेट दवा और खून पतला करने की दवा के अलावा जो cholesterol कम करने की दवा स्टैटिन है वो स्टार्ट कर देते हैं। पर टेस्ट करने का इसमें ज़्यादा मतलब नहीं है, क्योंकि MINOR BLOCKAGES को डिटेक्ट कर पाना ज़्यादातर टेस्ट एंजियोग्राफी के अलावा जो ज़्यादातर टेस्ट है, चाहे आप एमआरआई करो, सीटी स्कैन करो या कुछ भी टेस्ट करो, सिवाय एंजियोग्राफी यानी रेगुलर या सीटी एंजियो के अलावा और कोई भी टेस्ट नहीं है जो 30, 40, 50% या नॉन क्रिटिकल ब्लॉकेजेस को पिकअप करेगा। तो इसमें आपको अगर आपको लगता है डाउट तो आप एम्पेरिकली दवा चालू कर देते हैं <coughs> या कोई और कारण से अगर आपने एंजियोग्राफी किया तब ये डिटेक्ट हो पाते हैं, पर इनको रूटीन तरीके से साइन symptoms बेस पे आप डिटेक्ट नहीं कर सकते, ज़्यादातर केस में अंदाज से ट्रीटमेंट करना पड़ता है। तो आज के टॉपिक में हमने बात की MINOR BLOCKAGES के साइन और symptoms के बारे में और क्या इन्हें सिंपल टेस्ट के माध्यम से डिटेक्ट कर सकते हैं या नहीं, इस बारे में। प्रैक्टिकली स्पीकिंग थोड़ा सा नकारात्मक या नेगेटिव टॉपिक लोगों को लगा कि यार कोई भी तरीका नहीं है जिससे MINOR BLOCKAGE को पिकअप कर सके, पर देखिए MINOR BLOCKAGES उतने ज़्यादा heart attack करते भी नहीं है और बहुत किस्मत खराब हो तो आप वैसे भी उसे के लिए कुछ ज़्यादा कर नहीं सकते दवा गोली के अलावा, तो इसलिए ज़्यादातर केस में MINOR BLOCKAGE को पता करने का उतना सिग्निफिकेंस होता भी नहीं है। MINOR BLOCKAGES के लिए आप वैसे भी अगर दवा ही देनी है तो आप वैसे भी दे सकते हो, तो अगर किसी को डिटेक्ट होता भी है तो आप मेडिसिन ही देते हो। 50-60% से कम अगर ब्लॉकेज हो तो स्टेंट करने का वैसे भी कोई सिग्निफिकेंस नहीं है। 70 से ज़्यादा होता है तो हम स्टेंट करते हैं, 70 से कम होता है तो करने का कोई मतलब नहीं है। तो इसलिए इनको डिटेक्ट करने का उतना रोल भी नहीं है, उतना इंपॉर्टेंस भी नहीं है, इसलिए ये MINOR BLOCKAGES को कई बार अपने हाल पर ही छोड़ देना ज़्यादा अच्छा होता है। अगर रिस्क फैक्टर्स हो तो ट्रीट करिए, नहीं तो कुछ मत करिए। आज के टॉपिक संबंधित यदि कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशन है, कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोस बनाएं, कोई पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताइए, हम उन्हें कवर करने का प्रयास करेंगे। अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने इस टॉपिक को एंड तक देखा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से चैनल को कंटिन्यू करने के लिए हमें मोटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलती है। और जो लोग <coughs> हमारे चैनल पर रेगुलरली सब्सक्राइबर्स हैं या जिन्होंने नोटिफिकेशन बेल प्रेस किया, उनके लिए जब भी हम यूट्यूब लाइव सेशंस करते हैं तो वो उसका हिस्सा बन सकते हैं और उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जो लोग ये सारा टॉपिक उसको बहुत डिटेल्स में नहीं देखना चाहते हैं उनके लिए रेगुलर बेस पे हम यूट्यूब शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हैं। आप ये सारे टॉपिक्स का ब्रीफ समरी यूट्यूब शॉर्ट्स पर देख सकते हैं। आ, सारे टॉपिक्स का वन मिनट समरी हम आपको देते हैं। और जो हमारे चैनल पे इतने सारे जो वीडियोज़ है उसमें जिन लोगों को ढूंढने में दिक्कत होती है वो लोग हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट पर जा सकते हैं। प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको टॉपिक का डिटेल्स मिल जाएगा। उसके बेसिस पे आप स्पेसिफिक टॉपिक जिस आपको जो इंटरेस्ट है जिसमें या जिससे आपको फ़ायदा होगा उसे क्लिक करेंगे तो आपको बिना ज़्यादा ढूंढे या बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए रेलेवेंट या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी।